हमारी जो प्रमुक मांगे रही है उससे पहले जो सभी पचास से अधीक लोग जिनकी मौत हुए हम उनके परिवारों के प्रति अपनी सब्मेद्ना व्यक्त करते हैं आम लोग हो पुलीस के अधिकारी हो जिसमें अंकित शर्मा शामिल है पुलीस के कॉंस्टेबल एक उसमें शामिल है यह तमाम लोगों के परिवारों के प्रति हम अपनी गहरी गहरा शोक व्यक्त करते हैं और यह उम्मीद करते हैं कि जो जखमी है वो जल्दी से जल्दी ठीक हो लेकिन हमारी ये मांग रहेगी कि अनुराख ठाकुर परवेश्वर्मा कपिल मिश्रा अभैवर्मा इनके उपर बगैर कोई समय और अधिक लेते हुए एफायर दर्ज हो और कानूनी कारवाई उनके उपर शुरू होनी चाहिए दो SIT गठित करने का काम हुआ है लेकिन SIT से बहुत कुछ सामने आएगा इस पर हमें भरोसा नहीं है और इसलिए हम ये मांग करते है कि एक इंडिपेंडेंट जुडिशियल इंक्वाईरी हो जो हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट के वरतमान नहायदीश के निगरानी में हो ये हमारी एक प्रमुक मांग हो ताकि ये दंगो के पीछे ये हिंसा के पीछे कौन जिम्मेदार है वो एक निश्पक्ष तरीके से पूरे मुल्क के सामने आए और इस तरह की घटनाएं फिर ना हो उस दिशा में कुछ हम कदम आगे बढ़ा सके जो सरकारी अधिकारी जो प पुरंद कारवाई होनी चाहिए ये हमारी मांग है क्योंकि कई सारे लोगों ने हमारे सामने अपनी बात रखते हुए ये शिकायत करी कि पुलीस अधिकतर मुकदर्शी बनी हुई जगा जगा पर पाई गई ये भी हकीकत है कि कुछ पुलीस अधिकारी घायल हुए कुछ पुलीस के लोगों की मौद भी हुई लेकिन ये भी उतनी ही हकीकत है कि पुलीस अधिकतर जगों पर ये मुखदर्शी देखी गई और लोगों का विश्वास पूरी तरह से पुलीस पर का ये तूट चुका है. हमारे समाज के दो प्रमुक समुदायों में भी एक भारी अंतर और अविश्वास का माहोल बना हुआ नजर आता है. और इसलिए हमारी ये और एक मांग है कि तुरंट इन इलाकों में खास करके बच्चे और महिलाओं का काउंसिलिंग करने का काम ये शुरू होना चाहिए ताकि जो दूरी समुदाय, दो प्रमुक समुदायों के बीच निर्मान हुई है, वो दूरी जल्द से जल्द हम समयाब हो, ताकि दिल्ली फिर से सामान्य तरीके से रह सके.